हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज रसायन विज्ञान का class-4 लेके आया हूं, जिसमें हम ऑक्सीकरण और रिडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, जिससे नई वीडियो जैसे अपलोड करूंगा ऐसे ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, ऑक्सीकरण, जिसे इंग्लिश में oxidation कहते हैं, विद्युत ऋणात्मक परमाणु या मूलक का अनुपात बढ़ना या धन आवेश का बढ़ना या इलेक्ट्रॉन का त्याग ऑक्सीकरण oxidation कहलाता है। जैसे सोडियम है, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो सोडियम प्लस आयन का निर्माण हो जाता है। और ऐसे ही फेरस है, फेरस धन दो, जिससे एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद फेरस धन तीन यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट 3 में कन्वर्ट हो जाता है। ऑक्सीडेशन स्टेट के कुछ रूल्स हैं। ऑक्सीकरण के द्वारा किसी तत्व की धनात्मक संयोजकता बढ़ जाती है। इलेक्ट्रॉन त्यागना ऑक्सीकरण है। किसी तत्वों की ऑक्सीकरण अवस्था धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या भिन्न हो सकती है। इसके बाद अब आता है अवकरण, जिसे रिडक्शन कहते हैं। विद्युत धनात्मक परमाणु या मूलकों के अनुपात का बढ़ जाना या धन आवेश का घट जाना या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना अवकरण, जिसे रिडक्शन कहा जाता है। इसको हम उदाहरण के तौर पे बताएं तो कॉपर, जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऐसा बोलेंगे कि हम जिसे धन दो हैं, इसमें दो इलेक्ट्रॉन जब लेता है तो कॉपर में कन्वर्ट हो जाता है, कोई चार्ज नहीं बचती है। ठीक ऐसे ही जब क्लोरीन दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो टू सी एल निगेटिव का फॉर्मेशन करता है। अपचयन में तत्वों की धनात्मक संयोजकता घटती है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना अपचयन है। ऑक्सीकरण और अपचयन साथ-साथ समान मात्रा में हो सकते हैं। दोस्तों, अभी तक हम oxidation और reduction पढ़े हैं, लेकिन जब ये दोनों oxidation और reduction दोनों एक साथ एक रिएक्शन में अपना रोल प्ले करते हैं तो उसको रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं, जिसे इंग्लिश में रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। और इसका डेफिनेशन है, ऑक्सीकरण अवकरण की क्रियाएं साथ-साथ होती हैं, अर्थात जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो दूसरा उसे ग्रहण करता है। इसे ही रेडॉक्स अभिक्रिया या रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। रेडॉक्स रिएक्शन को समझाने के लिए हमने यहाँ पे एक रिएक्शन दिया है जिसमें कार्बन ऑक्सीडाइज होता है, जो माइनस फोर से लेके प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट होता है। ऑक्सीजन जो कि रेड्यूस होता है जीरो से लेके माइनस टू में जाता है। और यहाँ पे हाइड्रोजन, जो चार हाइड्रोजन एटम बचे हैं, ये इसमें कोई चेंजिंग नहीं होती है, जो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में पड़े रहते हैं। दोस्तों, अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि chemistry के साथ-साथ इस पे भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान सभी का वीडियो मिलेगा आप लोग को। इसके बाद है अवकारक, जिसे रेड्यूसिंग एजेंट अथवा रिडक्टेंट कहते हैं।
जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है, अर्थात जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है, उसे अवकारक कहते हैं। कुछ प्रमुख कारक हैं जैसे hydrogen, carbon monoxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide, carbon और स्टैनस क्लोराइड, ये सब अवकारक के उदाहरण हैं। इसके बाद ऑक्सीकारक, जिसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और ऑक्सीडेंट कहते हैं। जिस पदार्थ का अवकरण होता है, अर्थात जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, ऑक्सीकारक कहलाता है। कुछ प्रमुख ऑक्सीकारक हैं जैसे ऑक्सीजन है, ओजोन है, एच टू ओ टू है, नाइट्रिक एसिड है आदि। सभी ऑक्सीकारक के उदाहरण हैं। ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों जैसा आचरण रखने वाला पदार्थ है hydrogen sulphide, hydrogen peroxide, sulphur dioxide, nitrous oxide, ये सभी ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों के गुण प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद ऑक्सीकरण संख्या हम कैसे निकालते हैं उसको जान लेते हैं। ऑक्सीडेशन नंबर जिसे इंग्लिश में कहते हैं। किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या वह संख्या है जो किसी अणु या आयन में उस परमाणु पर आवेशों की संख्या को बताती है। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं के एम एन ओ फोर का, जिसमें एम एन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है। जैसा कि हमें मालूम है कि पोटेशियम का ऑक्सीडेशन नंबर एक होता है, ऑक्सीजन का माइनस दो होता है, लेकिन यहाँ पे चार ऑक्सीजन है, इसके वजह से यहाँ पे माइनस आठ लिखा गया है। और इस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे तो एक्स जो है, एक्स एम एन को हम इंडिकेट किए हैं, इसलिए एक्स बराबर जो है वो सेवन आ जाएगा, यानी कि इसका ऑक्सीडेशन नंबर सात आएगा। ऑक्सीकरण अवस्था को ज्ञात करने के लिए कुछ नियम दिए हुए हैं, जिसमें मुक्त अवस्था में किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या ज़ीरो होती है। अधिकतर यौगिकों में हाइड्रोजन के ऑक्सीकरण संख्या धन एक होती है, आयनिक हाइड्राइड को छोड़कर जिनमें इनकी ऑक्सीकरण संख्या ऋण एक होती है। अधिकतर यौगिकों में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या ऋण दो होती है, परऑक्साइडों में ऋण एक होती है। फर्स्ट ए, सेकेंड ए और थर्ड ए समूह के तत्वों की ऑक्सीकरण संख्या उनके यौगिकों में क्रमशः plus one, plus two, plus three होती है। आगे है, किसी आयन की ऑक्सीकरण संख्या उसके आवेश के बराबर होती है। एक उदासीन अणु के सभी तत्वों की ऑक्सीकरण संख्या का योग शून्य होता है। एक बहुपरमाणुक आयन में उपस्थित तत्वों की कुल ऑक्सीकरण संख्याओं का योग उस आयन पर उपस्थित आवेश के बराबर होता है। सभी हैलोजनों की ऑक्सीकरण संख्या उनके हाइड्राइडों में माइनस वन होती है।
ऑक्सीजन ओ एफ टू में धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था धन दो प्रदर्शित करता है, जो कि एक अपवाद हम बोल सकते हैं। इसके बाद chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य को हम जान लेते हैं, जिसमें पुरातत्व अवशेषों अथवा फॉसिल्स की आयु निर्धारित करने के लिए रेडियो सक्रिय कार्बन चौदह का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो द्रव का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। यदि क्लोरोफॉर्म को सूर्य के प्रकाश में वायुमंडल में खुला छोड़ दिया जाए तो वह विषैली गैस फास्जीन में बदल जाती है। और जैसा कि फास्जीन के बारे में आप लोग को मालूम होगा कि यह एक ज्वलनशील पदार्थ है। आगे है, वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तन करने की क्रिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाती है। मिट्टी में क्षारकत्व को घटाने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। क्लोरीन गैस फूलों का रंग उड़ा देती है। पीले फास्फोरस को जल में रखा जाता है। समुद्री घास में आयोडीन पाया जाता है। दोस्तों, यहाँ पे पीले फास्फोरस की बात आई है तो बता देते हैं हम, लाल फास्फोरस भी होता है जो दिया सलाई बनाने के लिए उसके ऊपर लेपन किया जाता है। तो दोस्तों, कैसी रही मेरी वीडियो? दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए Jai Hind दोस्तों।